वीटी बुलिटिन स्पॉंसर बाई उत्तम सिंग अकाड़मी रीवा मुख्यमंदर्य कबलनाथ रेगाओं में उप्चुनाओं में प्रचार करने आये है थे विभिन संगठनों की महिलाओं का आरोप है कि इस दौराएं कबलनाथ के द्वारा महिलाओं के खिलाफ बेयान दिये गए आज रिवा में वेभिन नसमाजक संगठनों के साथ भारी संख्या में महिलाओं ने पूर्व मुख्यमंद्री कबलनात का पुतला देहन किया और विरोध किया विरोध प्रदेशन के दोरायन पूर्व मुख्यमंद्री कबलनात को चेतावनी दी गई कि महिला पदादिकारियों ने यह आरो भी लगाया कि बहुखलाहट में पार्टी बॉखलाहट में हैं पर नारी अपमान पर उतर आई एक तरह प्रियंका गांधी घोशना करती हैं कि हम 50% महिलाओं को टिकट देंगे और वहीं उप्चुनाओं में हमारी प्रत्याशी जो भाज़पा की सबर्तित प्रत्याशी हैं प्रतिमा भागरी जी उनके खिला महिलाओं के खिलाब पढ़ रहे हैं अपराधिक मामले इस बात की गवाही देते हैं कि अपराधियों में कानून का जरावी खौफ नहीं है और यदि पुलिस सकती से भी इन प्रकरणों का निराकरण करती है तो इसके बावजूद भी अपराधियों के होसले बुलंद है र अजय संबंद मनाया और फिर के सोरी को छोड़ कर आरोपी फरार हो गया पुलिस आरोपी की तलास कर रही है है कि कुछ दिनों पहले आरोपी की परिजनों ने गुम्शुदी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी और बताया था कि उनका बेटा लापता है लेकिन वहीं बेटा द नावालिक बच्ची को तो उस बच्ची ने ये बताया है कि निपनिया निवासी एक साहिल अंसारी करके एक लड़का है 18 साल का वो बच्चा उसे बहला फुसला करके अपने साथ भगा करके ले गया था शादी का जहां साभी करके ये लोग जबर गए वहां तीन चार दिन वहां से शायद कोर्ट मैरेज का बोलके से वापस लेके आया है और फिर बस टेंड पर छोड़के कहीं बाग गया तभी लड़की गई है और मतलब महिला दाने पहुंची है वहां से वन स्टॉप सेंटर और फिर वहां से मारका साहिए अभी तक क्या कारवाई में लड़की सीधी भरती का आफर दिया गया आपको बता दी कि भारत सरकार के माध्यम से जनपत कारियाले में रोजगार सिविर कायोजन किया गया इस रोजगार सिविर में अब तक 90 लोगों का साक्षात कार होने के बाद 24 लोगों का चैन कर लिया गया है और चैन पर क्रिया अभी भी हरतियों को सिंग्रोली में ट्रेइनिंग दी जाएगी इसमें सुरक्षा कर्मी के लिए सुपरवाईजर के लिए दो माह की ट्रेइनिंग रखी गई है ट्रेइनिंग के दौरान अब भिहरतियों के लिए हरेने वं खानी के विवस्था S.I.S. के द्वारा मुहाया कराया जाएगा सिविर के संबन्ध में जानकारी देते हुए S.I.S. के H.R. कमल राजबूत ने बताया कि चैनित अभी हर्थियों को ट्रेनिंग के बाद इंदौर, दिल्ली, जबलपूर, सिंग्रावली अब हुपाल में उनकी योगिता अनुसार सुरक्षा गार्ड अब हम सुरक्षा सुपर्वाइजर की नौकरी दी जाएगी हलाकि सिविर के माध्यम से अभी रीवा के लिए कोई भी पद नहीं बताया गया है और जिसके लिए आने वाले समय में आगे सिविर लगाया जा सकता है बढ़ती हुई महगाई बिरुजगारी से आज हर कोई परिसान है वहीं व्यपारियों को धंदे में आई मंदी की चिंता भी सता रही है वहीं कुछ ऐसे व्यपारी भी हैं जो सीजनल व्यपार करते हैं नवरात्री और दीपावली के समय मूर्ती की बिक्री कर अपना गुजर बसर करते है अरिवान अगर निगम में आज ऐसे ही व्यपारी एक साथ एक जुट कर होकर पहुचे और उन्हों ने यह सिकायत की कि व्यपारी को साइ मंदिर के पास से हटाया जा रहा है जिससे उन्हें काफी परिशानिया हो रही है उनका व्यपार मेह चार दिन का है और उन्होंने अपील की है कि उनकी मदद की जाए और अगर सीजन में मूर्ती नहीं बेच पाए तो उनके लिए गुजर बसर करना मुश्किल हो जाएगा व्यापारियों ने यह भी कहा कि पिछले दिनों करो नकाल में उनका व्यापार काफी प्रोहावित हुआ है इसके अलावा भी जिला प्रसासन में एमनगर रिगम प्रसासन ने व्यापारियों ने क्या अपील की है यह आप खुद सुनिये मौन प्रधान हम लोग आये हैं मूर्ती लच्मेगडे जी की देश से आये हैं और हम 10 साल से मूर्ती लगा रहे हैं और साही मंदिर के सपास हम लोग 10 साल से मूर्ती लगा रहे हैं दो साल लाग डाउन में हम लोग बहुत मारे गए दो साल से हम लोग का सभी तरह का वैपार एकड़म बंद कर दिया गया आज किसी भी तरह से लोगों से करजे लेके बैंक से करजा लेके हम लोग बैपार करने की कोशित कर रहे हैं और प्रसासन और कमिशनल सहाब और अधि विधायक उनसे अन्रोध है कि हम गरीबों के उपर धान दे और हम गरीबों का चार दिन का बैपार है तो हम गरीबों के मुपेट में लात मत मारे हना उनसे अन्रोध है जो भी फैसला ले अच्छा ले हम गरीबों के बारे में बहुत अच्छी चीजे सोचे क्योंकि हम गरीब चार महीने बैठते हैं एक दिन के लिए चार दिन के लिए बैपार कर रहे हैं और कोई गलत बैपार नहीं है लच्मी गडेज जी कहा है दुनिया में पूजा होती है अगर हम दुकान दार दुकान ना लगाएं तो पूजा है न भगवान को कौन लेके जाएगा अपने घर में तो हमारी यही गुजारी से कि कमिस्टनल साहब हमने हमारा कहने का मतलब यह है कि कमिस्टनल साहब इतने समझडारे जो भी सलाह ले अच्छी ले मतलब हम गरीबों का पूरी तरह से पेट ना मारें कहीं न कहीं पे हमको जगह दे और साई मंदिर के पाथ जगह नहीं देते हैं तो कहीं भी दे मतलब यह है कि रस्ता हम लोग के लिए निकाला जाए डारेक्ट हाथ मत उठा लें कि हम आपको दुकान नहीं लगाने देंगे और हम चाहते हैं कि कुछ ऐसी जगहों में दे जहां पे पब्लीक जा सके और हम अपने बैपारी अपने मुर्ती लच्मे माताओं को बेश सके हैं हना हम बहुत कर्ष्ट से गुजर रहे दो साल से मार खाये हुएं तो अगर ऐसा हो जाए तो बहुत अड़र होगा हना हम दुकानदार पचास दुकानदार हैं हम यह कहते हैं कि हर कोई है लाई बीचता है ।ो हजार रुपे जए कि कोई मूर्ती बेचता है सब तरह का हम लोगों ने ये है कि कहीं से करजे लेके आज मूरती लिया है नो दो लाख रुपए की मूरती लाख लाख रुपए की पजा प्यास है कि हर कोई लाया है तो अब हम गरीब क्या करें है ना पूड धंक से बनाए गई हो जितनी उनकी गारंटी फीरेट रहती है उस समय तक वो चल पाती हो अब यदि रीवा की बात की जाए तो मन्गमा से चागाट नेसनल हाईवे 27 घटिया गुडवत्ता से पहले नमबर नमबर वन पर आती है मलेशियन कंपनी टाप वर्थ कंपनी क सडक की बात की जाए तो फिर कटरा से मौगंज सडक की बात की जाए तो इन राज्य की सडकों से भी बदतर हालात इस समय मन्गमा से चागाट नेसनल हाईवे की है विशेश कर सोहागी पहाड में तो हालात इतने खराब हैं कि कब कहा दुरगटना हो जाए पता ही नहीं चल पाता अभी हाली में लगातार हो रही सड़क दुरगटनाओं के कारवड जमकर मीडिया बाजी हुई और मामले की सिकायत समाजी कारे करता सिवन अंदवेदी के दौरा वरिष्ठ अधिकारियों को की गई और यहां तक की कलेक्टर मुखे मंद्री के नाम ग्यापन सौंपकर स साथ दिवस के अंदर कारे ना होने पर आंदोलन की चेतावनी दी गई लेकिन जहां सड़क पर छुटपुट कारे प्रारम हुए वहीं बड़ी सिकायत पर तो कोई कारवाही ही नहीं हुई सिवन अंदवेदी की सिकायत को देखा जाए तो उन्होंने सौहागी पहाड में स टूबर के पहले सब्ताह में पुलिस अधिक्छक रिवादवारा MPR DC को पत्र लिकर सिकायत की जाच कर कारवाही की बात कही गई है अब देखना यह है कि कितना जल्दी सौहागी पहाड की सड़क समतल की जाकर बेहतर बनाई जाएगी और कब परियाप्त मात्रा में नोटि इस अधिकारियों के उपर कारवाही के माग भी की है अक्तूबर 2021 को यहां सौहागी पहाड में MPR DC नेशनल हाइवे की 27 नंबर की जो सड़क बनी हुई है मन्गमा से चाथ इसमें सौहागी पहाड में जो दुरभटनाए होती है और इसकी डिजाइन से संबंदी तिजाज क इसकी सिकायत है जिसको हमने ग्यापन के तौर पर भेजा था और साथ दिन का उस समय हमने समय दिया था कि इस पर कार्यावाही की जाए ग्यापन जो था मुख्यमंत्री मद्वेश चासन के साथ डीजीपी और संबंदी बरिश्टाथी कारियों को भेजा गया था तो इस पर पत्राचार किया गया डीजीपी कार्यालाइक द्वारा पत्राचार कर इसमें दो पत्राचार किये गए एक साथ अगस्त को हुआ और फिर उस पर कार्यवाही नहीं तो 21 सितंबर को पुली सधिक्शक रिवा के नाम पर पत्र जारी कर और हमारी जो सिकायतें थी उस पर और इंजेनियर्स द्वारा सही तरीके से मुल्यांकन और सत्यापत नहीं किया गया इन सड़कों का क्योंकि भरष्टा चार किया गया सलक्त सराज आप यहां पर नेशनल आए बे 27 सुहागी पाहड पर खड़े हुए हैं जाच में आये थे क्या मामला था किसके सिकायत पर ज प्याइडीची कि उसकी जो है मतलब यहां जाच पर आए यह सड़क जो है दोहजार उन्रीस पे बन चुकी थी जिसमें कि हाट पोर्षन में सही डिजाइन का नहोंना इनके दोरह किया गया था और कारे की गुर्वत्ता तो इससे मेरा यह कहना था कि चुकि यह दोवर स्प इसके लिए स्पीट बेकर बना दिये गए है उसमें साइन बोर्ड और पेंटिंग की काम करवा दिया जाए और घाट पूर्षन में बैच रिपेर के कार प्रगत पे है और और जो भी जो है बतिन के तरह सुझाओ होगा सिधी जली के जमूरी थानां तरगत अगियार खोव में एक महिला ने पारिवारिक रंजिस से तंग आकर खुद को आग के हवाले कर दिया जिसके कारण महिला बुरी तरीके से जुलस के पर जुनोत वारा अनंफानन में महिला को इलाज के लिए चिकित साले ले आया गया ज जिससे आग में बुरी तरीके से जुलस गई और महिला के मृत्ति हो गई महिला के पती राजेस गुपता ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि राजेस गुपता के भाई परिवार द्वारा आए दिन गाली गलोज की जाती है और मारपीट की घटना को अंजाम दिया जाता है महिला ने पती के अनुसार इनहीं सभी बातों से तंग आकर महिला ने इस प्रकार का कदम उठा लिया है फिलहाल पुलिस द्वारा मामले की विवेचना में लास को पूश्ट मार्टम के लिए भीज़ दिया गया है आम तोर पर देखा जाता है कि अधिकांस लोग यातायाद के निमों का पालन नहीं करते हैं जिसके कारण बहुत सी बड़ी दुरगटनाएं भी होती है और यहां तक की लोगों के द्वारा हिलमिट का उप्योग भी नहीं किया जाता है महीं दूसरे और वहन चलाते चलाते फोन पर भी बात की जाती है जिसके काईलन से दुरगटना का खत्रा हमीसा बना रहता है समय समय पर सीधी पुलिस द्वारा यातायाद जागरुकता के लिए विविन प्रकार के कदम उठाई जाते हैं जैसा कि लोगों से समबाद करना और उनको जागरुक करना इसी करम में सीधी पुलिस द्वारा ऐसे सभी लोग जिनके द्वारा यातायाद के नेमों का पालन किया जा रहा है और खासकर हिलमिट का उप्यो किया जा रहा है उन्हीं पुलिस के द्वारा धन्यवाद वो बढ़ाई रिजा रही है इसी किरम में पैदल मार्च द्वारा भी पुलिसिया विवस्था को और अधिक दुरुस्त करने का कारी किया जा रहा है कोटवाली प्रभारी ही टेंद्र नाथ शर्मा यातायात प्रभारी कल्याडी पाल के नेत्रित्त में सुवेदार भगवत प्रसाथ पांडे और द्वारा इस प्रकार के कारे लगातार किये जा रहे हैं जिससे के और भी लोग यातायात के नियमों के ब्रदे संगल पित रहें सेधी से अभिलास मिस्रा की रिपोर्ट तो ये थी आज की रिवा और विनेस जड़ू ही कुछ प्रमखबरें ऐसी तमाम खबरों के लिए आप रोजाना देखते रहें विन्ध्या टाइमस बहुत बहुत धन्यवाद